आप देख रहे हैं Samyak India Tv. जय भीम साथियों, Samyak India Tv में आप सभी का स्वागत है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को फिर से एक बार लेके आपके बीच में मौजूद हुए हैं कि जो शब्द है निर्वाण, परिनिर्वाण और महापरिनिर्वाण, इसके बारे में आज हम जानेंगे। इसका मतलब क्या है, अर्थ क्या है, क्योंकि युवा पीढ़ी को इस अर्थ से, इसके शब्दों के अर्थ से वाकिफ़ होना बहुत ज़रूरी है। तो इस पे हम अर्थ जानने के लिए Buadhachrya Shanti Swaroop Buddha जी के निवास स्थान पे मौजूद हैं। स्वागत करते हैं Samyak India Tv में। कृपया अपने विचार रखें। जय भीम, स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद हेमंत जी आपका। आपने जो प्रश्न किया है वास्तव में ही इस पर बहुत कम लोगों का ध्यान जाता है। यहाँ मुझे Samyak India Tv के माध्यम से अपने श्रोताओं को ये बताने में बहुत खुशी महसूस हो रही है कि Babasaheb dr ambedkar के परिनिर्वाण के बाद से ही, या कहिए कि बाबा साहब ने 14 और 15 अक्टूबर 1956 को नागपुर की पवित्र भूमि में जब बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी, उसके बाद से ही बौद्ध धर्म की पताका बहुत ऊंचे रूप में फैलने लगी। तब से ही हमें बौद्ध विषयों में रुचि लेने का अवसर मिला। सुन, बड़े-बड़े बौद्ध विद्वानों को, बौद्ध भिक्षुओं को जानने का अवसर मिला। हमें ये कहते हुए गर्व की अनुभूति हो रही है कि आज हमारे पास जो कुछ भी जानकारियां हैं वो विद्वान भिक्षुओं के कारण, और आज भी हमारे देश में ऐसा नहीं है कि विद्वान भिक्षुओं का अभाव हो गया है। बहुत भिक्षु अभी भी बहुत ज्ञानवान है और मेरे जैसे व्यक्ति के तो वो आचार्य जैसे हैं, गुरु जैसे हैं। हमेशा उनसे हमारी गुफ्तगू होती रहती है, ज्ञान चर्चा होती रहती है। और ये बौद्ध धर्म की पहचान तो भिक्षुओं से होती है। एक समय था जब हमारे समाज में बौद्ध होने के बाद भी बौद्ध धर्म बाद में आया, बौद्ध हम पहले हो गए। ये तो बिल्कुल ऐसे हो गया ना कि गाड़ी पहले खरीद ली और गाड़ी चलानी बाद में सीखी। तो हम बाबा साहब के कथनानुसार उनके प्रति हमारे भरोसा था, इसलिए हमने बौद्ध धर्म को स्वीकार किया। मगर बौद्ध परंपराएं बहुत आस्ते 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 आई हैं, बड़ा स्लो प्रोसेस के रूप में आई। तो पहले क्या था कि जब कोई व्यक्ति का निधन हो गया, मृत्यु हो गई, कोई व्यक्ति मर गया, तो उसे लिखते थे स्वर्गीय।
अब आगे एक फिर जब शब्द आए, बौद्ध शब्द आए, तो लोगों ने कहना शुरू किया कि नहीं, इसको स्वर्ग नहीं। जब हम स्वर्ग को मानते नहीं, बौद्ध धर्म में जो स्वर्ग की अवधारणा है वो सुखद स्थिति के लिए, जो नरक की अवधारणा वो दुखद स्थिति के लिए इसी जीवन में। तो वो जो स्वर्गीय शब्द लगाते थे उसका कोई मतलब नहीं रहा। जब बौद्ध बन गए, वैचारिक क्रांति ने करवट बदली, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये शब्द अब हमारा नहीं है और अब हम अपना शब्द ढूंढे। तो लोग ढूंढ कर क्या लाए? लोग ढूंढ कर लाए परिनिर्वाण प्राप्त, और उसको राहुल जी ने लिखा है वन वर्ड करके परिनिर्वृत, और पाली में उसको कहते हैं परिनिब्बुत। तो इस प्रकार से ये शब्द प्रचलित हुआ। मगर एक बात सब ध्यान देंगे कि एक शब्द होता है निर्वाण। निर्वाण शब्द का जो निर्माण हुआ है वो निबाण, यानी कि जो तीन बाण हैं लगे हुए व्यक्ति के शरीर में, मां के पेट से ही आते हैं लगकर, और जब वो बाहर आकर अपने पराक्रम से उन तीनों बाणों को निकाल देता है, वो बाण रहित हो जाता है, उसको कहते हैं निर्वाण। तो तीन प्रकार की जो तृष्णाएं हैं, और उन तृष्णाओं को जो मल्टीप्लाई करते जाते हैं, उनकी उप तृष्णाएं और छोटी तृष्णाएं, तो वो टोटल हैं। अभी धम्म कोश में 108 प्रकार की तृष्णाएं बताई हैं। जो व्यक्ति आपने देखा होगा ना, बहुत सारे महापुरुषों को लिखते हैं श्री श्री 108, तो श्री श्री 108 का मतलब और कुछ नहीं है, बौद्धों की जो 108 प्रकार की तृष्णाओं को जो काबू में कर लेता है, जो उन पर विजय प्राप्त कर लेता है, वो निर्वाण प्राप्त कर लेता है, उस अवस्था को वो श्री श्री 108 कहते हैं। तो साथियों, निर्वाण का अर्थ होता है जीवित अवस्था में, मरने के बाद नहीं, जीवित अवस्था में सब प्रकार के चित्तमलों से मुक्त हो जाना, सब प्रकार के मन के जो आश्रम हैं उनसे दूर हो जाना, वो निर्वाण की एक परम अवस्था होती है जिसको व्यक्ति जीवित अवस्था में प्राप्त कर सकता है। मगर एक बात का ध्यान रखना, एक बात का ध्यान रखना, जो लोग ये मानते हैं ना कि निर्वाण तो खाली भिक्खुओं के लिए ही होता है, ये ठीक नहीं है ऐसा मानना। भगवान तथागत सम्यक संबुद्ध के जो पिता थे शुद्धोधन, उन्होंने उपासक की अवस्था में ही निर्वाण प्राप्त किया था। जब आप त्रिपिटक अध्ययन करेंगे तो ये चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी। तो हमने जाना कि निर्वाण की प्राप्ति किसको कहते हैं। निर्वाण भिक्खु भी प्राप्त, भिक्खु के लिए तो निर्वाण प्राप्त करना अनिवार्य है, उनका जीवन का लक्ष्य ही निर्वाण प्राप्ति है, यानी कि परोपकारी जीवन जीना, सब प्रकार के चित्त बलों से अपने आप को इतना प्रबल बनाना कि मैं लोक कल्याण के लिए सफल हो सकूं, लोक कल्याण के उद्देश्य में सफल हो सकूं, ये तो निर्वाण हुआ। किंतु मृत्यु के लिए इस्तेमाल होता है परिनिर्वाण। अब जब हम परिनिर्वाण लिखने लगे और परिनिर्वाण और परिनिर्वृत और परिनिवृत्त सब तरफ छा गया, उसमें सम्यक प्रकाशन की विशेष भूमिका रही। मगर Babasaheb dr ambedkar के जीवन से हमने ये सीखा कि जो आपको लगे पुराना हो गया, आउट ऑफ डेट हो गया, उसको छोड़ो और नए विचार को ग्रहण करो। बाबा साहब के जीवन में कितने परिवर्तन आप देखते हैं, मान्यताओं के परिवर्तन। तो साथियों, लोगों ने यह कहना शुरू किया कि यार कोई चोर मर जाए तो वो भी स्वर्गीय, कोई धर्मवान व्यक्ति मर जाए तो भी स्वर्गीय, उसी प्रकार से तुम्हारा ये परिनिर्वाण परिनिवृत्त हो गया। तो बात तो बिल्कुल ठीक थी। अब इसका समाधान हमको नहीं मिल रहा था। अब एक बर्मा के योग्य भिक्खु वो पैयावरो, वो पूज्य भिक्खु, बहुत विद्वान भिक्खु, हमारे समता Buddha विहार पश्चिमपुरी में, जो दिल्ली का बहुत चर्चित Buddha विहार है, उनका यहाँ पर हमें बहुत छोटी उम्र से सानिध्य मिला। उनसे एक बार चर्चा हो रही थी, क्योंकि उनके पास कुछ बर्मा के उपासक विद्वान आए हुए थे। वह ये चर्चा छिड़ी कि किसको निर्वाण कहा जाए, किसको परिनिर्वाण कहा जाए, किसको महापरिनिर्वाण कहा जाए। तो उन्होंने एक बहुत मजेदार बताई बात, वो ये थी कि जो महान भिक्खु या महापुरुष होते हैं उनके लिए परिनिर्वाण शब्द हमारे बर्मा में लगाते हैं, हर एक व्यक्ति के लिए नहीं लगाते। तो अब हमने अपनी मर्यादा बनाई कि जो महापुरुष हैं बाबा साहब जैसे, और जो महान भिक्खु हैं जैसे भंते आनंद कौशल्यायन, भंते मेधंकर हैं, या और भी महान भिक्खु हमारे बीच में से गए, भिक्खु बोधानंद हैं, भिक्खु धर्मरक्षित हैं, ये, ये जगदीश काश्यप हैं, तो इनके लिए परिनिर्वाण लगाएंगे। किंतु जो मेरे जैसे आम आदमी हैं और गृहस्थ लोग हैं और सा, साधारण भिक्खु हैं, उनके लिए आप इस्तेमाल कर सकते निधन, देहांत, शरीरांत। हम आजकल इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए तत्वलीन हो गए, यानी जिन चार तत्वों से के संयोजन से उनकी काया ने आकार ग्रहण किया था, वो चारों तत्व खंडित होकर अपने अपने महाभूत में मिल गए। जो चार तत्व हैं वो पृथ्वी है, जल है, अग्नि है, वायु है। ये जो आकाश तत्व, पांचवा तत्व लोगों ने बनाया है, वो तो बौद्धों की परंपरा को यूं का तो नकल ना करके उसमें कुछ अपना भी जोड़ दिया, मगर वो आकाश की परिभाषा एक नहीं है, सारे विद्वानों की अलग अलग है, तो उस चक्कर में मत पड़ना। चार ही महाभूत हैं, जब चारों तत्व अपने महाभूतों में मिल जाते हैं तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। आम आदमी के लिए जो शब्द हम इस्तेमाल करते हैं वो तत्वलीन, जिसका अर्थ हमने बताया। तो आप इस चीज को ध्यान रखेंगे कि मगर एक शब्द है महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण केवल Buddha के लिए इस्तेमाल होता है। ये बौद्ध देशों से हमें ज्ञान मिला कि महापरिनिर्वाण Buddha के अलावा हमें किसी और के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो आगे Buddha होंगे या तो उनके लिए इस्तेमाल करें, या पहले Buddha हो चुके हैं उनके लिए इस्तेमाल करें। तो ये जो निर्वाण क्या है, परिनिर्वाण क्या है, महापरिनिर्वाण क्या है, संक्षिप्त में सरल भाषा में हमने उससे जाना। हमें आशा है कि इस संबंध में आपको ज्ञान लाभ होगा। एक निर्वाण शब्द जो मृत्यु के लिए लिखा जाता है, उसका एक सबसे बड़ा गलतफहमी का कारण यह है कि आर्य समाजी लोग मृत्यु के लिए निर्वाण शब्द लिखते हैं, और जो जैनी लोग हैं, मैंने उनके यहां भी देखा है कई बार, वो भी मृत्यु के लिए निर्वाण शब्द का इस्तेमाल करते हैं। हमें मृत्यु के लिए निर्वाण शब्द इस्तेमाल नहीं करना, हम निर्वाण प्राप्ति करते हैं जीवित अवस्था में। तो इसलिए निर्वाण, परिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण, इसके अंतर को हमने जाना। आज के बाद से आप जब इन शब्दों का इस्तेमाल करेंगे तो सावधान रहकर इनका इस्तेमाल करना। मैं समझता हूं इस जानकारी से जरूर अवश्य ही पुरानी जानकारी में कुछ इजाफा होगा, कुछ वृद्धि होगी, बढ़ोतरी होगी। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबका धन्यवाद। नमो बुद्धस।
बहुत बहुत साधुवाद Buadhacharya जी का। बहुत ही सुंदर तरीके से और आसान तरीके से हमको बताया कि निर्वाण जीवित अवस्था में प्रयोग किया जाता है, परिनिर्वाण और महापरिनिर्वाण मृत्यु के बाद महापुरुषों के लिए प्रयोग किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो ज्ञानवर्धक लग रही है, क्योंकि ज्ञानवर्धक है ही, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपने अमूल्य कमेंट कीजिए। जय भीम, जय भारत।